Goal, nation's leading institute.
Hello everyone, myself Saurabh Kumar, Chemistry faculty Goal Institute. I am going to discuss AITS MIN TEST 5. अगर आप AITS दिए हो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट ये तो है ही। अगर आप अभी AITS नहीं दे रहे हो, अगर आप अभी फ्रेशर बैच के स्टूडेंट हो, अगर आप टारगेट बैच के स्टूडेंट हो, चाहे आप अचीवर बैच के स्टूडेंट हो, अभी आपका AITS स्टार्ट नहीं हुआ है, तब भी आप इसको बहुत अच्छे से देखो। अगर आप इस वीडियो पे आ चुके हो, यहाँ से देखना स्टार्ट कर चुके हो, इसको स्किप मत करना, आप स्टार्टिंग से लेकर के लास्ट तक इसको देखो, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर दिए हुए हैं और एक से बढ़ के एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपको सीखने को मिलेगा, ठीक है। हाँ, फाउंडेशन के अगर आप स्टूडेंट हो तो आपको थोड़ा समझने में दिक्कत होगा, क्योंकि अभी आपको हाइड्रोकार्बन नहीं हुआ होगा, ठीक है। और नहीं तो अगर फाउंडेशन बैच में अगर आपको हाइड्रोकार्बन कंप्लीट हो चुका है तो आप भी देख सकते हो, नहीं तो फ्रेशर बैच के स्टूडेंट को तो आपको जरूर देखना चाहिए, टारगेट के स्टूडेंट को जरूर देखना चाहिए। अगर आप अचीवर बैच के हो तो डेफिनेटली आपको देखना चाहिए। और AITS अगर आप दिए हो तो आप क्वेश्चन के आंसर को मैच करा लिए होंगे और इसमें से जो भी आपको कंफ्यूजन हुआ होगा उसको देख करके आप सीखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। सबसे पहले 51 नंबर क्वेश्चन जो आया है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का, उसमें आपको कह रहा है an alkene A on ozonolysis gives a mixture of ethanal and pentane three one, the IUPAC name of A is. ये क्वेश्चन को सॉल्व करने का मैं आपको तरीका सिखाता हूं, बहुत आसान सा तरीका। आपको बनने के लिए किसको कह रहा है, इथेनल एक बन रहा है और पेंटेन थ्री ऑन बन रहा है, ठीक है। यानी एक है एल्डिहाइड, एक है कीटोन। तो सबसे पहले आप क्या करो, इथेनल बना दो। तो इथेनल हो गया यहां पर एसिटल्डिहाइड, तो ये हो गया C H double bond O, okay, C H three C H double bond O को इथेनल या एसिटल्डिहाइड कहते हैं। फिर पेंटेन थ्री ऑन है, तो पेंटेन थ्री ऑन बनाने के लिए कुछ इस प्रकार के स्ट्रक्चर हम ड्रॉ कर लेते हैं। सी डबल बॉन्ड ओ को लिख दिया, उसके बाद C H two and C H three इस तरीके से कर दिया, ओके। और इसमें से आपने निकाल दिया इसमें ओ टू। ओ टू निकालने के बाद जो बचते हैं उसको कंबाइंड कर दो, जहां से ओ को आपने निकाला है वहां पे कंबाइंड कर दो, तो क्या हो जाएगा सी एच थ्री सी एच और डबल बॉन्ड सी हो गया ना, ओ टू को बाहर कर दिया, डबल बॉन्ड सी, और सी के साथ यहां पर जो अटैच रह गया है वो इथाइल है और यहां पर भी एक इथाइल है। अब जो ये स्ट्रक्चर बना वही एल्कीन के ओजोनाइसिस करने के बाद ये इथेनॉल और पेंटेन थ्री ऑन का फॉर्मेशन हो सकता है। देखो कितना आसान टेक्निक है यहां पर बनाने का। आईयूपीएसी नेम लिखोगे 1 2 3 4 एंड 5, ऐसा कोई ऑप्शन आ रहा है, 3 ethyl pent two ene, 3 ethyl pent two ene, यानी कि 51 का आंसर यहां पे हो जाएगा थर्ड। क्लियर है कॉन्सेप्ट, कितना आसान सा तरीका है। बहुत सारे स्टूडेंट यहां पर क्या करते हैं कि लेंदी प्रोसेस में चले जाते हैं। लेंदी प्रोसेस कहने का मतलब वो सारे ऑप्शन को पहले स्ट्रक्चर बनाते हैं और फिर ओजोनाइसिस करके देखते हैं कि कहां कहां पे इथेनॉल और पेंटेन थ्री ऑन बन रहा है। ऐसा नहीं करने का, जो भी आपको कह रहा है कि बन रहा है उसको आमने सामने लिख करके O2 को निकाल दो और कंबाइन कर दो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड से और देखो कौन सा एल्किन बनता है, वही एल्किन यहां पर आंसर आ जाएगा। तो 3 इथाइल पेंट टू इन हो जाएगा, 51 का 3 आंसर हो जाएगा। Clear concept, okay.
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से हम लोग चलें 51 के बाद 52, the all possible isomers of C five H eight having one triple bond is. देखो कितना आसान है, ट्रिपल बॉन्ड एक है। आपको अगर फ्रेशर के स्टूडेंट हैं, फ्रेशर बैच के, जरूर देखिएगा क्योंकि आपको, अ, इलेवेंथ का पूरा टॉपिक कंप्लीट हो चुका है, यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट आपको कॉन्सेप्ट मिलने वाला है। तो देखो सी फाइव एच एट दिया हुआ है और एक कह रहा है कि इसमें ट्रिपल बॉन्ड को रखना है, तो पहले क्या करो ना, C H three, C H two, C H two and three carbon हो गया, फोर एंड फाइव, इस तरीके से हो जाएगा। इसको कहेंगे वन पेंटाइन। देखो तो सी फाइव एच एट हुआ, one two three four five, hydrogen count कर लो, three two five two seven one eight, balance है। उसके बाद इसमें क्या करते हैं, ये जो आपको दिया हुआ है नॉर्मल प्रोपाइल, ये दिया हुआ है नॉर्मल प्रोपाइल एसिटिलीन, इसको मैं कन्वर्ट कर देता हूं आइसोप्रोपाइल में, ओके, ऐसा ब्रांचिंग कर देता हूं इसमें। तो ये हो गया इसके केस में C triple bond C H, ये हो गया इसके केस में नॉर्मल प्रोपाइल एसिटिलीन, और ये हो गया इसके केस में आइसोप्रोपाइल एसिटिलीन, यानी कि यहां पर parent chain one two three four five carbon का, यहां पे one two three four carbon का पेरेंट चेन कर दिया। इसके बाद एक और इसको बना सकते हो तुम लोग सी एच थ्री, उसके बाद इसमें रख दो C H two, C triple bond C के साथ सी एच थ्री, यहां भी देखो one two three four five और three three six two eight hydrogen यहां भी हो गया। इसके बाद इससे आप नहीं बना सकते हो, ठीक है, यही तीन स्ट्रक्चर तुम लोग ड्रॉ कर सकते हो। एक हो सकता है वन पेंटाइन, एक हो सकता है थ्री, अ, मिथाइल वन ब्यूटाइन, उसके बाद यहां पर हो सकता है वन टू थ्री फोर फाइव, यानी कि टू पेंटाइन हो सकता है। इसलिए यहां पर टोटल इसका बन सकता है एक ट्रिपल बॉन्ड रखते हुए थ्री स्ट्रक्चर बन सकता है, यानी कि 52 का भी आंसर थर्ड आ जाएगा। क्लियर है कॉन्सेप्ट यहां तक? आगे चलता हूं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट 52 के बाद आते हैं 56। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, बहुत ही आसान। देखो इसको आप लोगों ने जरूर बनाया होगा। Match the column 1 with column 2, और कॉलम 1 में आपको रिएक्शन दिया हुआ है, कॉलम 2 में उस रिएक्शन का नाम आपको लिखा हुआ है। अब किसका क्या मैचिंग होगा इसको जरा सा हम लोग देखने की कोशिश करते हैं। जैसे कि देखो सबसे पहले आपको दिया हुआ है ब्यूटेन, और ब्यूटेन का रिएक्शन Br2 के साथ दिया है student in the presence of HNU। देखो जहां कहीं भी कोई एल्केन आपको लिखा हुआ रहे, कौन सा एल्केन, और एल्केन का रिएक्शन अगर आपको Br2 के साथ देता है चाहे Cl2 के साथ देता है, ठीक है, अभी इसे एकदम बिल्कुल ध्यान रखना है, कोई भी एल्केन हो और एल्केन का रिएक्शन अगर Br2 या Cl2 के साथ होता है in the presence of heat, sunlight, ultraviolet light या फिर HNU, तो अल्ट्रावायलेट रे दे दे, एच न्यू दे दे, सनलाइट रे दे, ये सब अगर आपको हीट लिखा हुआ रहता है वहां पर मैकेनिज्म होता है एफआरएस, ओके, यानी कि एफआरएस कहने का मतलब हो गया फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। देखो तो कोई ऑप्शन है थर्ड, यानी कि ए वाले का आ जाएगा आपको थर्ड, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन होता है, ओके। अभी से आप लोग कभी गलती नहीं करेंगे, इसको ध्यान रखेंगे, अगर गलती हुआ है तो, नहीं तो सही हुआ है तो आपको बधाई हो। अब यहां से देखो नेक्स्ट दिया हुआ है एल्कीन, एल्कीन का Br2 के साथ reaction in the presence of carbon tetrachloride. एक बात याद रखिएगा, जहां भी कहीं कोई एल्कीन हो चाहे एल्काइन हो, एल्कीन या एल्काइन का रिएक्शन अगर आपको Br2 या Cl2 के साथ होता है in the presence of carbon tetrachloride या फिर कोई सॉल्वेंट दिया हुआ रहता है, वाटर भी रह सकता है, एल्कोहल भी रह सकता है, यहां पर होता है इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन, ठीक है। तो कार्बन टेट्राक्लोराइड सॉल्वेंट के प्रेजेंस में अगर ब्रोमिनेशन किया गया है, चाहे एल्कीन का चाहे एल्काइन का, मैकेनिज्म होता है इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। तो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन एक ऑप्शन दिया हुआ है फर्स्ट, यानी कि बी का हो जाएगा फर्स्ट। अब आते हैं सी नंबर। सी नंबर में आपको जो दे रहा है स्टूडेंट वो बेंजीन का रिएक्शन Br2 के साथ in the presence of iron. देखो जब भी तुमको इस प्रकार से क्वेश्चन अगर आपको दिया हुआ रहता है जहां की बेंजीन या बेंजीन से बने हुए कंपाउंड का, बेंजीन से बने हुए कंपाउंड कहने का मतलब हो गया toluene, ethyl benzene, phenol, aniline, nitrobenzene, ये सब जो होता है उसको हम लोग बेंजीन डेरिवेटिव्स कहते हैं। बेंजीन से बने हुए कंपाउंड का रिएक्शन अगर Br2 या Cl2 के साथ होता है in the presence of iron या फिर FeCl3, FeBr3, AlCl3, ZnCl2, इस प्रकार का अगर लुईस एसिड के प्रेजेंस में रिएक्शन करने के लिए देता है स्टूडेंट, यहां पर होता है इसके केस में ESR, electrophilic substitution reaction. यहां पर तो EAR होता है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन, जब एल्कीन का रिएक्शन Br2 के साथ होता है कार्बन टेट्राक्लोराइड की प्रेजेंस में, तो सी में देखो कोई इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, ESR बिल्कुल हो रहा है, यानी कि सी का हो जाएगा 4। उसके बाद आते हैं डी नंबर। डी नंबर में क्या कह रहा है, ये लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड के द्वारा रिडक्शन है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखो यहां पे कंफ्यूजन आपको हो सकता है। होता क्या है ना, जिसके नाम के लास्ट में स्टूडेंट हाइड्राइड लगा होता है, एक्चुअल में रिएक्शन में क्या देता है, H minus. तो यहां पर जो आपको दिख रहा होगा कि ये लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड है, वो लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड एक्चुअल में रिएक्शन में H माइनस डोनेट करता है और यही H माइनस एक्चुअल में काम करता है रिएक्शन में किसका, न्यूक्लियोफाइल का। तो जब यहां पर हम रिएक्शन करवाते हैं किसके साथ, एल्डिहाइड के साथ, जो भी एल्डिहाइड होता है, यहां पे हमको प्रोपेनल दिया हुआ है, ये जहां से यहां पर सॉरी ब्यूटेनल दिया हुआ है, 1 2 3 4 कार्बन। तो जो भी एल्डिहाइड कीटोन होगा अगर लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड के साथ रिएक्शन करवाते हैं जिसके नाम के लास्ट में हाइड्राइड लगा हुआ है, वो रिएक्शन में H माइनस डोनेट करता है और H माइनस जो, जो डोनेट करता है वही H माइनस न्यूक्लियोफाइल का काम करता है और यहां पर एक्चुअल में न्यूक्लियोफिलिक एडिशन होता है, ठीक है। और न्यूक्लियोफिलिक एडिशन होता है तो यहां पर एक H का एडिशन होता है और एडिशन ऑफ हाइड्रोजन को हम लोग रिडक्शन कहते हैं और एक H यहां ऐड हो जाएगा, CH2 बनेगा और इस O माइनस का फिर से एसिडिफिकेशन कर देते हैं तो बन जाता है प्राइमरी अल्कोहल। ओके, तो यहां पर हमको कहेंगे डी में होगा सेकेंड, क्योंकि यहां पे न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन हो रहा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा सेकेंड। देखो तो ऐसा कोई ऑप्शन मैच कर रहा है, ए का थर्ड, बी का 1, सी का 4, डी का सेकेंड, यानी कि इसका आंसर यहां पर 56 का आंसर हो जाएगा 4। तो ध्यान रखना लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड के साथ जो रिडक्शन कराते हैं एल्डिहाइड का चाहे कीटोन का, वो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन ही होता है, जिसके नाम के लास्ट में हाइड्राइड लगा होता है वो एक्चुअल में H माइनस डोनर होता है, H माइनस रिएक्शन में डोनेट करता है, इसलिए वहां पे वो न्यूक्लियोफाइल का काम करता है और आगे यहां पर फॉर्मेशन करता है एल्डिहाइड से प्राइमरी अल्कोहल और कीटोन से सेकेंडरी अल्कोहल। क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट 56 का? ओके, नेक्स्ट है एसर्शन रीजन से क्वेश्चन आपको लिया गया है। The reaction of Br two plus H two O with propene gives one bromopropane two ol. Okay, देखते हैं क्या होता है। सबसे पहले मैकेनिज्म आप लोगों को बता देता हूं कैसे होता है। दिया हुआ है प्रोपीन, ओके, तो प्रोपीन इस तरीके से हम लोग बना सकते हैं। तो पहले स्टेप में क्या होता है कि Br2 के साथ रिएक्शन होता है, और जानते हो कि ब्रोमीन के पास, एक ब्रोमीन के पास थ्री लोन पेयर होता है, इस तरीके से होते हैं। अब इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन यहां पर मैकेनिज्म होता है। तो ये जो एल्कीन का पाई बॉन्ड है, तो एल्कीन के पाई बॉन्ड का दो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है ब्रोमीन, और जैसे ही एक्सेप्ट करता है तो ये ब्रोमीन अपना ये पाई बॉन्ड का इलेक्ट्रॉन एल्कीन से एक्सेप्ट किया, तो एल्कीन के पास डिफिशियंसी होता है, तो डिफिशियंसी होगा तो ये अपना लोन पेयर साइमल्टेनियसली डोनेट करता है और एक बी आर माइनस को एक्सपेल्ड करके बाहर करता है। इसलिए आपको करना क्या होता है कि जब भी हम लोग करते हैं ब्रोमिनेशन, तो करना यह है कि जिस दो कार्बन के बीच में पाई बॉन्ड है वहां पर एक बी आर को लिखो, और जिस दो कार्बन के साथ वहां पर पाई बॉन्ड है उसके साथ दो बॉन्ड बना देना है, एक बॉन्ड इसके साथ, एक बॉन्ड इसके साथ, क्योंकि एक बॉन्ड बना इस पाई बॉन्ड के दो इलेक्ट्रॉन देने के कारण और एक बॉन्ड बना इस लोन पेयर का इलेक्ट्रॉन देने के कारण। अब इसके पास तुम देख सकते हो कितना बॉन्ड बन चुका है, दो। इसको हम लोग एक पॉजिटिव चार्ज डाल देते हैं, इसी को हम लोग जो कहते हैं स्टूडेंट, इसको कहते हैं साइक्लिक हेलोनियम आयन इंटरमीडिएट, या फिर इसी को हम लोग कहते हैं cyclic bromonium, cyclic bromonium ion intermediate. Okay, cyclic bromonium ion intermediate इसको कहा जाता है। ये तो पहले फॉर्मेशन करता है। अब इसमें होता क्या है वो देखो। अब इसमें एक्चुअल में दिया हुआ है वाटर, वाटर दिया हुआ है, तुम जानते हो क्रॉस वाला हो जाता है मेजर, पता है ना। यहां पर न्यूक्लियोफाइल एक्चुअल में दो हो गया है। न्यूक्लियोफाइल दो कैसे हुआ? एक न्यूक्लियोफाइल दिया हुआ है वाटर, क्योंकि सॉल्वेंट के रूप में जो वाटर यहां पे लिया हुआ है, वाटर खुद एक न्यूक्लियोफाइल है, और एक न्यूक्लियोफाइल यहां से जो बीआर निकला है वो बीआर माइनस भी है। अब बात यह उठता है किस डायरेक्शन से अटैक करेगा, तो देखो किस डायरेक्शन से ओपन होने के बाद जो पार्शियल पॉजिटिव चार्ज बनेगा वो ज्यादा स्टेबल होगा। अगर स्टूडेंट तुम सोचो ये बीआर प्लस इधर से ये सिग्मा बॉन्ड इलेक्ट्रॉन को ओपन करके ले जाता है तो पार्शियल पॉजिटिव चार्ज यहां बनेगा प्राइमरी, लेकिन अगर ये इस साइड से ओपन होता है Br प्लस, तो इस साइड से ओपन होता है तो जो पार्शियल पॉजिटिव चार्ज बनेगा उसके ऊपर इस मिथाइल का प्लस आई लगेगा तो ज्यादा स्टेबल होगा। तो आपको इस बॉन्ड को उस डायरेक्शन से ओपन करना है जिस डायरेक्शन से ओपन होने के बाद जो पार्शियल पॉजिटिव चार्ज बनता है वो ज्यादा स्टेबल बनता है, ठीक है। तो इस डायरेक्शन से ओपन होगा और वाटर अटैक करेगा यहां पर, और ये Br माइनस भी अटैक कर सकता है, दोनों अटैक कर सकता है, लेकिन ज्यादा अटैक कौन करता है? वाटर, क्योंकि वाटर पहले से फ्री अवेलेबल है, वो ज्यादा अटैक करता है। और Br माइनस जब तक यहां पर टूटेगा बॉन्ड और जब तक एंटी एडिशन के लिए अपोजिट डायरेक्शन से पहुंचेगा तब तक वाटर अटैक करके बहुत सारा प्रोडक्ट बना होता है। तो यहां पर ध्यान रखना, जब वाटर अटैक करता है तो वही प्रोडक्ट यहां पर जो बनता है वो मेजर बनता है, ठीक है ना। और जो Br यहां पर निकला है Br माइनस, वो भी अटैक करता है, ऐसा नहीं कि वो अटैक नहीं करता है। यहां पर एक्चुअल में दो प्रोडक्ट बनता है, मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट बनता है। यहाँ पर प्योर एल्कोहल ऐसा नहीं है कि ये बन सकता है, ऐसा नहीं है। इसमें ये वाला प्रोडक्ट जो बनता है सेल्फ वाला, वो माइनर बनता है, और जो वाटर अटैक करके बनता है वो यहाँ पर मेजर बन जाता है स्टूडेंट, क्रॉस वाला यहाँ पर मेजर हो जाता है। देखो तो ये यहाँ पर मेजर हुआ, तो कह रहा है the reaction of B R two plus water with propene gives one bromo propane two ol, बिल्कुल सही है। नोमेनक्लेचर करोगे तो वन टू थ्री यही होगा, इसका नाम हो जाएगा वन ब्रोमो प्रोपेन टू ऑल, बिल्कुल करेक्ट है। अब कह रहा है रीजन कह रहा है attack of water on bromonium ion, यही हो गया ब्रोमोनियम आयन इंटरमीडिएट, एकदम ध्यान रखना। फॉलोज मार्कोनिकॉफ्स रूल, यानी कि अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकॉफ्स रूल ये जो न्यूक्लियोफाइल है उस डायरेक्शन से अटैक करेगा जहां पे H का संख्या कम है, क्योंकि उस डायरेक्शन से जब अटैक करेगा तो ये जो बॉन्ड ब्रेक होकर के जाएगा Br plus लेकर के, तो डेल्टा प्लस जो जनरेट होता है तो मिथाइल के प्लस आई के द्वारा ज्यादा स्टेबलाइज्ड होता है। तो ये करेक्ट कह रहा है and resulting in one bromopropane two ol, तो ये बिल्कुल करेक्ट हो गया कि both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion, यानी कि 58 का आंसर यहां पर हो जाएगा थर्ड। क्लियर है? इस तरीके से आप ध्यान रखेंगे। और जानते हो यही कारण है कि यहां पर हम लोग सॉल्वेंट के रूप में कार्बन टेट्राक्लोराइड रखते हैं। जब आप Br2 के साथ रिएक्शन करवाते हो तो वाटर क्यों नहीं रखते हो? क्योंकि वाटर अगर रखते हो तो प्योर आपको विसिनल डाइहेलाइड नहीं मिल सकता है, क्योंकि वाटर रखते हो तो वाटर भी न्यूक्लियोफाइल का काम करता है और वो ज्यादा अटैक करके मेजर वही बना देता है। अगर एल्कोहल भी रखते हो सॉल्वेंट के रूप में तो वहां भी आपको अटैक करके मेजर वही बना देता है, इसलिए यहां पर कार्बन टेट्राक्लोराइड रखा जाता है विसिनल डाइहेलाइड को प्योर बनाने के लिए। ठीक है, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोगों को बोला ना बहुत शानदार क्वेश्चन है, आप लास्ट तक इसको देखें, एक एक क्वेश्चन को सीखने का बहुत अच्छा मौका है आपके सामने। अब देखो 58 के बाद आते हैं 64 नंबर क्वेश्चन। इसमें क्या कह रहा है, the increasing order of ESR. अरे ईएसआर का मतलब होता है इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ठीक है ना। अब इसमें कंफ्यूज आप लोगों को नहीं करना है। देखो क्या होता है, मैं आपको बताता हूं। रेट ऑफ ईएसआर जहां कहीं भी पूछे, rate of electrophilic substitution reaction, rate of ESR जहां कहीं भी पूछे, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हम लोग कहते हैं प्लस आई प्लस एम, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल हम लोगों को कहना है माइनस आई माइनस एम। बात खत्म, क्योंकि स्वाभाविक सी बात है ना, जानते हो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में बनता है कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट, यानी कि उसको कहते हैं एरीनियम आयन इंटरमीडिएट। तो उस कार्बोकैटायन को, एरीनियम आयन इंटरमीडिएट को ज्यादा स्टेबलाइज कौन करेगा? डोनर। अरे ऐसे समझो, अगर उतना नहीं पकड़ पा रहे हो मैकेनिज्म तो पकड़ो ऐसे कि इलेक्ट्रोफाइल को अटैक करना है तो इलेक्ट्रोफाइल अट्रैक्ट कहां होगा फास्ट? इलेक्ट्रोफाइल वहां अट्रैक्ट होगा जहां पे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ज्यादा है, बस ऐसे तुम समझो। अब यहां पर तुम सोचो क्या शो करता है, ये जो NO2 है ना स्टूडेंट, ये NO2 show करता है माइनस एम, ये मतलब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी रिंग के अंदर घटाता है। और यहां पर जो मिथाइल है ना मिथाइल, ये शो करता है hyper conjugation as well as plus I both, ये शो करता है। यहां पे OH के पास लोन पेयर है, तो जिसके फर्स्ट एटम पे लोन पेयर होते हैं वो शो करते हैं प्लस एम इफेक्ट। यहां पर NH2 के पास लोन पेयर है, तो जिसके पास लोन पेयर होते हैं वो भी शो करते हैं प्लस एम। और यहां पर देखो ये OCH3 है, तो OCH3 का भी फर्स्ट एटम पे लोन पेयर है, तो ये भी शो करता है प्लस एम इफेक्ट। अब तुम ये सोचो प्लस एम का मैग्नीट्यूड किसका ज्यादा होगा, तो मैं आपको बता देना चाहता हूं नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में जिसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है उसका प्लस एम का मैग्नीट्यूड ज्यादा होगा, तो सबसे ज्यादा प्लस एम का मैग्नीट्यूड यहां पर NH2 का है। उसके बाद मैं बातें करूं OH और OCH3 का, तो OH और OCH3 में ध्यान रखना OH का प्लस एम का मैग्नीट्यूड ज्यादा होता है कंपेयर टू OCH3, क्योंकि स्टूडेंट यहां पे ओवरऑल देखा जाता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ग्रुप का। यहां ऑक्सीजन ऑक्सीजन कॉमन है, यहां O के बाद H है, वहां O के बाद C है, कार्बन है, तो हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होता है और कार्बन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होता है। तो ओवरऑल अगर हम बातें करें तो OCH3 ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव ग्रुप होता है कंपेयर टू OH, और जिसका ग्रुप का खुद का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होता है उसका इलेक्ट्रॉन अपने न्यूक्लियस के साथ स्ट्रांगली टाइटली होल्ड होता है, तो डोनेटिंग पावर कम होता है। और जिसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी खुद का कम होता है उसका इलेक्ट्रॉन अपने न्यूक्लियस के साथ लूजली होल्ड होता है, तो डोनेट ज्यादा अच्छा करता है। तो NH2 सबसे अच्छा डोनर, फिर OH, फिर OCH3। आपने देखा होगा OCH3 का माइनस आई ज्यादा होता है, ठीक है, प्लस एम कम होता है OCH3 का। बाद में की तो ये प्लस आई शो कर रहा है, हाइपर कंजुगेशन शो कर रहा है, माइनस एम। तो सबसे लिस्ट रिएक्टिव अगर मैं बातें करूं यहां पे rate of ESR, rate of electrophilic substitution reaction सबसे कम यहां पर जो होंगे स्टूडेंट ए का होगा, उसके बाद किसका होगा, बी का होगा। ए का सबसे कम, उससे थोड़ा ज्यादा बी का, उसके बाद यहां पर किसका हो जाएगा, ए के बाद बी, उसके बाद हो जाएगा ई, और ई के बाद तुमको हो जाएगा सी, और सबसे ज्यादा होगा रेट ऑफ ईएसआर डी का। ऐसा देखो तो कोई ऑप्शन आ रहा है क्या, बिल्कुल यहां पे थर्ड नंबर आ रहा है सबसे, क्योंकि हमको इंक्रीजिंग ऑर्डर में पूछ रहा है ना, ए का सबसे कम, उसके बाद बी, उसके बाद ई, उसके बाद सी, उसके बाद डी। समझ में आ रहा है ना। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट 64 के बाद आपको कह रहा है in the following reaction the major product Y is, अरे एनहाइड्रस AlCl3 और HCl के प्रेजेंस जब हीट करते हो इस रिएक्शन को हम लोग कहते हैं आइसोमेराइजेशन रिएक्शन कहते हैं, ठीक है। तो यहां पर आइसोमेराइजेशन रिएक्शन आप लोगों को दिया हुआ है, ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन डायरेक्ट लिया गया है। तो यहां पर ये जो है ना एक्चुअल में वो नॉर्मल हेक्सेन दिया हुआ है, तो आइसोमेराइजेशन रिएक्शन तुम लोग करते हो जब नॉर्मल हेक्सेन का, ओके, तो इस तरीके से लिख दो, इसको हम लोग कहते हैं नॉर्मल हेक्सेन, 1 2 3 4 5 6, ये हो गया नॉर्मल हेक्सेन। और नॉर्मल हेक्सेन का रिएक्शन हम लोगों को जो करवाने के लिए दिया हुआ है ना स्टूडेंट, वो होता है anhydrous AlCl3 in the presence of concentrated HCl, ऐसा हीट करने के लिए दिया है। तो जानते हो यहां पे दो प्रकार का प्रोडक्ट बनेगा, एक तो बन जाएगा two methyl, two methyl pentane, okay, तो एक तो यहां पे हम टू मिथाइल पेंटेन का फॉर्मेशन कर सकते हैं, या फिर यहां पर एक थ्री मिथाइल पेंटेन, ये दोनों का मिक्सचर का फॉर्मेशन कर सकता है। इसी को हम लोग आइसोमेराइजेशन रिएक्शन कहते हैं, ठीक है। इस रिएक्शन का जो नाम है ना, इसको आइसोमेराइजेशन रिएक्शन है। आप एल्केन चैप्टर में जाओगे वहां पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये तो ऑप्शन में दिया नहीं है, तो यही हो जाएगा। बाद में यहाँ पर देख सकते हो ये क्या क्या कर दिया है, क्लोरीन लगा दिया, ये तो पॉसिबल है नहीं। यहाँ पर तो रिंग बना दिया है, ऐसा तो होगा नहीं। इसके केस में देख सकते हो क्लोरीन लगा दिया है, तो ये भी पॉसिबल नहीं है, ये भी पॉसिबल नहीं है, ये भी पॉसिबल नहीं है, यही पॉसिबल है क्योंकि one two three four five carbon का पेरेंट चेंज कर दिया और यहाँ पर कर दिया इसके केस में एक थर्ड कार्बन मिथाइल, चाहे तो यहाँ पे सेकेंड कार्बन पे भी कर सकता था, वो भी करेक्ट हो सकता था। इसका आंसर यहाँ पर हो जाएगा स्टूडेंट, वो फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा, बात खत्म। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 65 के बाद आते हैं 70। 70 में कह रहा है the correct order of acid catalysed hydration of alkene. देखो होता क्या है एक्चुअल में यहाँ पर इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन होता है, ठीक है। क्या होता है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन इसके केस में हो जाता है। तो एक कंडीशन यहाँ पर देखना, एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रेशन जब यहाँ से पूछा जा रहा है तो जब भी तुमको पूछा जाए तो यहाँ पर होता है mechanism rate of electrophilic addition reaction, ठीक है। तो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन हम लोग सबसे पहले कहते हैं डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाता है प्लस आई प्लस एम के, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाता है किसके, माइनस आई माइनस एम के। ऐसा ध्यान रखोगे। तो सबसे पहले डायरेक्ट यहीं से क्वेश्चन बना देते हैं, चाहे तुमको एल्कीन का रिएक्शन पूछे एच आई के साथ, एच सी एल के साथ, एच बी आर के साथ, चाहे B R two C L two के साथ, चाहे वाटर के साथ, आपको पहले कहना है directly proportional plus I plus M. और जब सबका plus I plus M same हो जाए तब आपको दूसरे नंबर पे कहना है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल यहां पर होता है stability of alkene, sorry stability of carbocation intermediate. ये दूसरे नंबर पे आपको कहना है। सबसे पहले तो देख लेना है कहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है, मतलब कहां पे आपको डोनर ज्यादा लगा हुआ है, सबसे पहले वही देख लेना है, क्योंकि इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन के रेट को बढ़ाता है डोनर। उसके बाद जब मान लो कि कार्बोकैटायन भी सेम स्टेबल हो गया, प्लस आई प्लस एम भी सेम हो गया, तब यहां पर हम लोग कहते हैं लास्ट में इनवर्सली प्रोपोर्शनल, इसको आप फॉलो करना, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है स्टेबिलिटी ऑफ एल्कीन, ये सबसे लास्ट में देखे जाते हैं। अब तुम देखो इसमें हो क्या रहा है। सबसे पहले इसमें तो किसी प्रकार का कुछ लगा हुआ है नहीं, इसमें एक मिथाइल लगा हुआ है डोनर, यानी कि प्लस आई शो कर रहा है। इसके केस में एक प्लस आई लग रहा है, इसमें तुम देखोगे दो दो प्लस आई लग रहा है, इसमें भी कितना लग रहा है, दो प्लस आई लग रहा है। तो ये तो क्लियर हो गया कि सबसे कम, सबसे कम तो होगा यहां पर रिएक्टिव ए, उसके बाद हो जाएगा इसके केस में क्या, बी। अब आते हैं सी और डी में देख लेते हैं, जहां की यहां भी दो मिथाइल है, यहां भी दो मिथाइल है, दोनों में प्लस आई और अल्फा एच सेम हो गया। तब इसके केस में तुम लोग क्या देख लेते हो, कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट का स्टेबिलिटी। तुम देखोगे कार्बोकैटायन ज्यादा स्टेबल किसका होगा स्टूडेंट, तो अगर हम करते हैं एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रोलिसिस, तो एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रोलिसिस कहने का मतलब हुआ एच टू ओ के साथ reaction in the presence of H plus, यही होता है। तो H plus को पहले एक्सेप्ट करता है ना, ये पाई बॉन्ड का दो इलेक्ट्रॉन H plus को देकर के एक्सेप्ट करेगा, और H plus को जब एक्सेप्ट करता है तो यहां पर जो फॉर्मेशन करेगा वो करेगा टर्सरी कार्बोकटाइन। क्या बात करते हो यहाँ पर, क्योंकि टर्सरी कार्बन है। लेकिन अगर तुम इसके केस में करते हो एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रेशन और ये एल्कीन का पाई बॉन्ड पहले H plus को पिक करेगा, चाहे यहाँ ऐड करो चाहे यहाँ ऐड करो, दोनों तो सेकेंडरी कार्बन है। तो मान लो हमने H plus को यहाँ ऐड किया तो CH convert होगा CH2 में और ये CH3 है और यहाँ बन जाएगा कार्बोकटाइन। ये कार्बोकटाइन कितना डिग्री बन गया, ये कार्बोकटाइन टर्सरी बन गया और ये कार्बोकटाइन सेकेंडरी बन गया। तो जब दोनों में प्लस आई कॉमन हो गया, यहाँ भी दो मिथाइल का प्लस आई, यहाँ भी दो मिथाइल का प्लस आई कॉमन हो गया, तो देख लो कार्बोकटाइन ज्यादा स्टेबल किसका है, यानी कि सबसे ज्यादा स्टेबल कार्बोकटाइन हो जाएगा सी का। तो सी के बाद यहाँ पर हम लोग कहेंगे डी का, और डी के बाद बी का, उसके बाद ए का, यानी कि 70 नंबर का आंसर यहाँ पर तुमको सेकेंड हो जाएँगे। बात खत्म, समझ में आ गया? ओके, तो देखना इस सीक्वेंस को फॉलो करना। सबसे पहले तो डायरेक्ट कर देना प्लस आई प्लस एम का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, फिर वो सेम हो जाए तब directly proportional stability of carbocation intermediate, और वो भी सेम हो जाए तब inversely proportional stability of alkene. बात खत्म। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट, आपको दे रहा है 71 नंबर क्वेश्चन। 71 में कह रहा है the major product of mononitration of the following compound is. अरे नाइट्रेशन करने का मतलब क्या हुआ? नाइट्रेशन करने का मतलब हुआ कि इसका हम लोग जो रिएक्शन करवाने वाले हैं कॉन्सेंट्रेटेड HNO3, नहीं, concentrated HNO3 in the presence of concentrated H2SO4, इसी को तो हम लोग नाइट्रेशन कहते हैं। ओके, और इसमें जो मैकेनिज्म होता है स्टूडेंट वो भी आप लोग समझते हो बातों को। इसमें रिएक्शन का मैकेनिज्म होता है एक्चुअल में ईएसआर, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। और जब नाइट्रेशन हम लोग करते हैं ना तो इलेक्ट्रोफाइल का जो काम करता है वो करता है NO2 plus. ये सब आप लोग जानते हो कि नाइट्रेशन में इलेक्ट्रोफाइल का काम कौन करता है, NO2 plus. Mechanism होता है ईएसआर। अब तुम ये देखो क्या हो रहा है, ये जो ऑक्सीजन है इस रिंग के साथ अटैच्ड नहीं, तो इस रिंग के साथ अटैच जो यहाँ पर ऑक्सीजन है उसमें लोन पेयर होता है, मतलब ये काम करता है एक्टिवेटर का, नहीं। तो इसके केस में तुम देखो लोन पेयर सिंगल और यहाँ पे डबल कर दो, फिर यहाँ डबल कर दो, फिर यहाँ डबल कर दो, तो ये लोन पेयर एक्चुअल में शो करता है प्लस एम इफेक्ट। और यहाँ देखो इसके रिस्पेक्ट में ये डबल है, सिंगल डबल सिंगल डबल, तो ये जो सी डबल बॉन्ड ओ है इस रिंग के रिस्पेक्ट में क्या शो कर रहा है, माइनस एम। तो माइनस एम को कहते हैं डीएक्टिवेटर और जो प्लस एम शो कर रहा है उसको कहते हैं एक्टिवेटर। और आप ये भी जानते हो जो एक्टिवेटर होता है वो ई एस आर रिएक्शन में होता है, ऑर्थो एंड पारा डायरेक्टिंग। अब मेजर देता है कौन सा, पारा वाला। लेकिन जो डीएक्टिवेटर होता है वो मेटा डायरेक्टिंग होता है। लेकिन ईएसआर रिएक्शन में इलेक्ट्रोफाइल कहां जाएगा, जहां इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है, मतलब उस रिंग के पास जाएगा जहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ रहा है। तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ रहा है इस रिंग में क्योंकि प्लस एम शो कर रहा है, इसके रिस्पेक्ट में ये दोनों बगल में ऑर्थो है और ये बगल में मेटा है, और ये जस्ट अपोजिट डायरेक्शन जो ये दिख रहा है यही तो पारा है, ये दोनों मेटा है। तो ऑर्थो पारा डायरेक्टिंग होता है, ऑर्थो पे तो माइनर माइनर बनेगा, मेजर बनेगा पारा पे। तो देख लो इस रिंग के रिस्पेक्ट में पारा पे अटैक करेगा, इस रिंग में तो अटैक किया हुआ है ही नहीं, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। लेकिन इस रिंग में इस ओ का रिस्पेक्ट में जो एक्टिवेटर है उसके रिस्पेक्ट में ऑर्थो ये मेटा पे अटैक कर दिया, नहीं होगा। इसके रिस्पेक्ट में देखो अटैक ही नहीं कराया, इसके रिस्पेक्ट में देखोगे ये दोनों ऑर्थो है, ये दोनों मेटा है, तो ओ के रिस्पेक्ट में ये जो ऑर्थो पारा डायरेक्टिंग है तो पारा पे अटैक सिर्फ यहाँ हुआ है, यानी कि 71 का आंसर आपको 4 हो जाएगा। बात खत्म। कितना आसान क्वेश्चन है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। 71 के बाद 74, इसमें थोड़ा सा हम लोगों को मिसिंग दिया हुआ है, एक पाई बॉन्ड नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। तो थोड़ा सा इसको करेक्शन कर लेते हैं। सबसे पहले ये जो आपको दिया हुआ है यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड होना चाहिए, डबल बॉन्ड लेकर के बनाओगे तो आंसर नहीं आएगा, लेकिन आपको समझना पड़ेगा कि बैलेंस नहीं है, मतलब यहाँ पर मिसिंग है ट्रिपल बॉन्ड में एक पाई बॉन्ड, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले C triple bond C H होगा। अब इसके बाद क्या होगा स्टूडेंट, इस प्रोपाइन का रिएक्शन करना है पहले सोडामाइड के साथ। जानते हो कि सोडामाइड ये बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग बेस होता है, ये टूटता है NH2 minus और Na plus. यही जो NH2 minus होते हैं स्टूडेंट, ये NH2 minus यहां से एक H plus को पिक करेगा और H plus जब निकलेगा दो इलेक्ट्रॉन छोड़ करके वहीं पे जिस कार्बन के साथ अटैच्ड है, इसके केस में फॉर्मेशन करेगा C triple bond C minus और Na plus, ऐसा यहां पर फॉर्मेशन कर दिया। इसको हम लोग जो कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं सोडियम प्रोपिनाइड। ओके, अब इस सोडियम प्रोपिनाइड का रिएक्शन करवा देना है किसके साथ, इथाइल ब्रोमाइड। ये ETBr का जो मतलब होता है ना स्टूडेंट, ETBr का मतलब होता है इथाइल ब्रोमाइड, ऐसा समझो। अब इसके केस में तुमको पता होनी चाहिए रिएक्शन का पाथवे होता है SN2। तो SN2 pathway होगा तो एक तरफ से अटैक करना न्यूक्लियोफाइल का, दूसरी तरफ से Br minus का निकलना साइमल्टेनियसली होता है। और जैसे ऐसा होता है ना तो C triple bond C attack किया CH2 के ऊपर और CH2 के साथ यहाँ पे रह जाता है CH3 और बाहर हो गया इसके केस में NaBr। इस तरीके से तुम रिएक्शन करवा देते हो। और फर्दर यहां पर तुमको जो दिखा रहा है स्टूडेंट वो हाइड्रोजनेशन दिखा रहा है PdBSO4, यानी कि लिंडलार कैटलिस्ट के प्रेजेंस में, तो PdBaSO4 ऐसा इसको हम लोग क्या कहेंगे, कंट्रोल्ड हाइड्रोजनेशन। और इस कंट्रोल्ड हाइड्रोजनेशन में जो होते हैं एक्चुअल में वो होते हैं स्टूडेंट सीन एडिशन। नहीं, सीन एडिशन होता है तो कैसा फॉर्म बनता है, सिस फॉर्म। तो एक H यहां ऐड करो, एक H यहां ऐड करो सेम साइड से, तो ये सिस फॉर्म बना दो। तो यहां पर एक H, यहां पर एक H ऐड कर दिया। बाद बाकी जो मिथाइल है वो अपनी जगह पे रह जाएंगे और वहां पे जो इथाइल है वो भी अपनी जगह पे रह जाएंगे। इसको ऐसे दिखा दो तो यहां तक हम लोगों को बी बन गया, नहीं तो ए बन गया था सबसे पहले हम लोगों को ये, ये तो ए बन गया, और ए के बाद हम लोगों को ये जो बन गया इसमें वो बी बन गया। और बी बनाने के बाद हम लोगों को क्या करना है, वो ओजोलाइसिस करना है। तो ओजोलाइसिस करने के लिए यहां पर O3 लिया गया है और zinc in the presence of water. और मैं आपको बताता हूं इस प्रकार के स्ट्रक्चर का ओजोलाइसिस कैसे किया जाता है। तो जब भी आपको इस तरीके के स्ट्रक्चर कहीं पे आपको दिया हुआ रहता है स्टूडेंट, सबसे पहले क्या करना, ये रिडक्टिव ओजोनालिसिस है। O3 लिखा हुआ है फर्स्ट में और सेकंड में zinc in the presence of water लिखा हुआ है, मतलब रिडक्टिव ओजोनालिसिस है। तो रिडक्टिव ओजोनालिसिस में करना क्या होता है, बीचों बीच इस पाई बॉन्ड को यहाँ से ब्रेक कर दो और दोनों साइड डाल दो क्या, ऑक्सीजन, बिल्कुल रसगुल्ले की तरह, ठीक है। मुंह में, मुंह में पानी आ गया ना सुन करके। यहाँ पर रसगुल्ले की तरह दोनों साइड ओ को रखोगे तो क्या बनता है, सबसे पहले यहाँ पर एक बन गया सी एच थ्री और C double bond O, C H three C double bond O के साथ एक एच, ये खत्म हो गया, इधर कट गया ना, C H three C double bond O H, इधर क्या बचा C H three C H two C double bond O H, तो उधर ऊपर में एक सी एच थ्री है, फिर यहाँ पे सी एच टू है, C H three C H two और सी डबल बॉन्ड ओ के साथ यहाँ पर एक एच है, तो एक बन गया इथेनल और एक बन गया प्रोपेनल। देखो ऐसा कोई ऑप्शन है क्या? अरे है ना, थर्ड ऑप्शन, ये मिथाइल को एमी लिखा जाता है, तो मिथाइल को एमी शॉर्टकट में लिखते हैं और ये सी डबल बॉन्ड ओ एच को सी एच ओ लिखते हैं, और फिर C H three C H two ethyl को ई टी लिखते हैं और C double bond O H को सी एच ओ लिखते हैं। मतलब इसका आंसर यहाँ पर जो आ जाएगा हम लोगों को वो थर्ड आ जाएगा। 74 का आंसर आप लोगों को थर्ड आ जाएगा। बातें यहाँ तक क्लियर हो गई। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लोगों को अब कह रहा है 74 के बाद 75, the total number of isomers on monochlorination of isopentane is. Isopentane में total number of monochlorination product कितना होगा इंक्लूडिंग द स्टीरियो आइसोमर्स। देखो स्टूडेंट कैसे इस प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले तो तुम लोग बना दो आइसोपेंटेन। आइसोपेंटेन कह रहा है ना, आइसोपेंटेन, तो आइसोपेंटेन का मतलब ये हो गया जिसमें कि हम लोग दिखा सकते हैं सी एच थ्री और सी एच के ऊपर एक और रख दो यहाँ पर सी एच थ्री और फिर इसमें एक सी एच टू रख दो और फिर यहाँ पे सी एच थ्री रख दो। अब तुम देखो इसमें करना क्या है, इसमें करना है chlorination in the presence of मान लो हीट। तो होता क्या है ना, यहाँ पर मैकेनिज्म एक्चुअल में होता है फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। अब देखो इसमें कितने टाइप्स के हाइड्रोजन एटम है, ये 1 डिग्री और ये 1 डिग्री किससे अटैच्ड है, 3 डिग्री से, दोनों आइडेंटिकल हो गया। इसको मान लो टाइप 1, इसको कर दो कैंसल, क्योंकि जो ये है वही ये है, क्योंकि दोनों का डिग्री भी सेम है और अटैचमेंट भी सेम है। लेकिन ये कितना डिग्री है, ये है टर्सरी, इसको मान लो यहाँ पे टाइप 2, ओके, जो सर्कल कर रहा हूँ वो टाइप है। ये कितना डिग्री है, 2 डिग्री, ये अलग है, इसको मान लो टाइप 3, और यहाँ पर ये है 1 डिग्री। लेकिन पता है ये 1 डिग्री किससे अटैच्ड है, 2 डिग्री से, इसको मान लेंगे हम लोग टाइप 4। यहाँ पे 4 टाइप्स का हो गया हाइड्रोजन एटम। तो कहां कहां अटैक हो सकता है, एक हो सकता है पहले इस 1 डिग्री पे, तो इस 1 डिग्री पे जब क्लोरिनेशन होता है स्टूडेंट ऐसा दिखेगा सी एच टू सी एल, और फिर इसके बाद हम लोगों को कुछ इस प्रकार से दिखेंगे जिसमें सी एच के साथ C H three and C H two and C H three अपनी जगह पे हम लोगों को रखना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं है।
एक टर्सरी के ऊपर करा देता हूँ क्लोरिनेशन। तो टर्सरी के ऊपर जब मैंने करा दिया क्लोरिनेशन तो यहाँ पर किसी प्रकार का कोई कायरल सेंटर बन ही नहीं रहा है, क्योंकि क्वेश्चन में साफ-साफ लिखा हुआ है इंक्लूडिंग द स्टीरियोआइसोमर्स। उसके बाद तुम लोग देखोगे टर्सरी पे हो गया और टर्सरी के साथ अटैच्ड प्राइमरी पे हो गया। अब हम लोग यहाँ पर करते हैं सेकेंडरी के ऊपर, तो सेकेंडरी एक अलग हाइड्रोजन है, तो यहाँ पे तुम लोग कर सकते हो। एक और यहाँ पे बना सकते हो स्टूडेंट, इसमें मैं इधर लिख देता हूं इस प्राइमरी कार्बन के ऊपर। ये प्राइमरी कार्बन अलग है, ये मत समझना कि सर जो ये है वही तो ये है, नहीं, जब डिग्री और अटैचमेंट दोनों सेम हो जाता है तब आइडेंटिकल कहते हैं। ये दोनों का डिग्री भी सेम, अटैचमेंट भी सेम, तब आइडेंटिकल है। लेकिन इसका डिग्री तो सेम है इसके, लेकिन अटैचमेंट 2 डिग्री से है, अलग हो गया ना। और यहां पर एक जो बनेगा इस 1 डिग्री के साथ वो डिफरेंट बनेगा। नाम लिख करके तुम देख सकते हो स्टूडेंट, अगर नाम सेम आता है तब उसको आइडेंटिकल कहा जाता है, अगर नाम डिफरेंट आता है तो उसको आइडेंटिकल नहीं कहा जाएगा। तुम नाम लिख के इस चारों का देख लो, अलग अलग नाम आने वाला है, ठीक है। अब तुम देखो, जब, जब भी, जब भी आपको कहा जाए इंक्लूडिंग द स्टीरियोआइसोमर्स, मतलब तुम देखो क्या इसके अंदर कायरल सेंटर है क्या, क्या कायरल सेंटर इसके अंदर है क्या। जहां क्लोरिनेशन हुआ वहां कायरल सेंटर नहीं है, लेकिन क्लोरिनेशन होने के कारण बगल में बना कायरल सेंटर। अब बच्चों जहां कहीं भी 1 कायरल सेंटर होता है तो टोटल नंबर ऑफ स्टीरियोआइसोमर्स कितना होता है, दो। दो का मतलब कहने का क्या हुआ, दो कहने का मतलब हुआ एक डेक्स्ट्रो होता है और एक लीवो होता है। और यहां पर किसी प्रकार का कोई कायरल सेंटर तो है ही नहीं, जब कायरल सेंटर किसी के पास नहीं है तो यहां पर कितना मानेंगे, एक, जो है वही हो जाएगा। यहां पर भी 1 कायरल सेंटर है, तो जैसे ही आपको इंक्लूडिंग द स्टीरियोआइसोमर्स कहा और 1 कायरल सेंटर है इसके अंदर, तो टोटल यहां पर हो जाएगा टू द पावर एन, यानी कि टू द पावर 1 कर देंगे तो 2 हो जाएगा, यानी कि इसके केस में एक डेक्स्ट्रो होगा और एक लीवो होगा, 2 यहां हो जाएगा। और इसमें भी किसी प्रकार का कोई कायरल सेंटर नहीं है स्टूडेंट, यानी कि जो आपको दिख रहा है एक वही हो जाएगा। तो टोटल यहां पर इंक्लूडिंग द स्टीरियोआइसोमर्स कितना निकला, 224 516। ऐसा कोई ऑप्शन है क्या? बिल्कुल यहां पे सेकंड ऑप्शन आप लोगों को दे रहा है, 75 का सेकंड हो जाएगा। बात खत्म, कितने आसान है, ठीक है, ध्यान रखना। इसी में आपको इंक्लूडिंग द, आपको वहां पे लिख देता है कि आफ्टर द फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, तो आफ्टर द फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन आपको 4 ही मिलेगा, क्योंकि, अ, इनांसियोमर्स का जो बॉइलिंग पॉइंट होता है सेम होता है, तो सेपरेट नहीं हो सकता है। तो अगर क्वेश्चन में मेंशन कर देगा वहां पर कि आफ्टर द फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन आपको कितना मिलेगा, तो 4 हो जाएगा आंसर। अब आते हैं 76, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको हम लोग सॉल्व करके देखते हैं। सबसे पहले एनबीएस के साथ रिएक्शन आपको कराने के लिए कह रहा है। जानते हो एक बात, एनबीएस के साथ जो रिएक्शन होता है स्टूडेंट, सिर्फ एलाइलिक और बेंजाइलिक हाइड्रोजन का ही होता है। मतलब कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के साथ जो डायरेक्टली अटैच्ड कार्बन है एनबीएस के साथ उसी कार्बन पे होता है ब्रोमिनेशन। अरे एनबीएस का फुल फॉर्म होता है एन ब्रोमो सक्सिनिमाइड।
एन ब्रोमोसक्सिनिमाइड के साथ सिर्फ और सिर्फ एलाइलिक और बेंजाइलिक जो पोजीशन होता है उसी पे ब्रोमिनेशन होता है, मतलब कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के साथ जो डायरेक्टली अटैच्ड sp3 carbon होगा वहां एटलीस्ट वन एच एटम होना चाहिए, वहीं पे ब्रोमिनेशन होता है एनबीएस के हेल्प से। नॉर्मली मीथेन का, इथेन का, प्रोपेन का, ब्यूटेन का एनबीएस के साथ रिएक्शन नहीं होता है। तो यहां पे सबसे पहले हम लोग करेंगे इसका ब्रोमिनेशन। तो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के साथ जो डायरेक्टली अटैच्ड ब्रोमीन है स्टूडेंट उसी का होगा, जो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के साथ डायरेक्टली अटैच्ड sp3 carbon है उस पे होगा ब्रोमिनेशन, इसको हम लोगों ने कर दिया। उसके बाद एक्वस KOH, जानते हो कि यहां पर वाटर के प्रेजेंस में KOH के साथ रिएक्शन है, मतलब यहां पर हो जाएगा न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, और न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगा तो यहां से बाहर कर दो KBr, और KBr बाहर करके OH माइनस को वहीं पर ऐड कर दो। तो जैसे तुम यहां पर OH माइनस को ऐड करोगे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन कराने के बाद, तो ये फॉर्मेशन करेगा C H three double bond C H, और यहां पर आ जाएगा OH, और ये हो जाएगा सी एच थ्री अपनी जगह पे बाहर हो गया। इसके केस में K प्लस और B R minus K B R को बाहर कर दो। अब फर्दर यहां पर क्या कह रहा है, पहले तो ये बन गया तुमको X, ओके, ये तो हम लोगों को X बन गया, और इसके बाद जो हम लोगों को बना है एक्वस KOH के साथ रिएक्शन करने के बाद ये Y बन चुका है। और फर्दर यहां पर जो लिखा है स्टूडेंट वो सल्फ्यूरिक एसिड के साथ थोड़ा हीट लिखना चाहिए था, तो हीट नहीं लिखा है तो कोई बात नहीं, समझना पड़ेगा बातों को। अब क्या होगा, डिहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन होता है सल्फ्यूरिक एसिड के प्रेजेंस में, तो यहां पर रूल ऑफ कंजुगेशन के मुताबिक प्रोडक्ट बन रहा है, OH माइनस यहां से निकलेगा, H प्लस बगल वाले कार्बन से निकलेगा, मतलब ये बन जाएगा कंजुगेटेड प्रोडक्ट, ठीक है। तो C H two double bond C H and C H double bond C H two, ये बन जाएगा वन थ्री ब्यूटाडाइन। और वन थ्री ब्यूटाडाइन का केस थोड़ा स्पेशल होता है, ध्यान रखना। HBr के साथ इसका हम लोग रिएक्शन करवाते हैं, दो प्रकार का प्रोडक्ट बनता है यहां पर, एक बनता है वन टू एडिशन प्रोडक्ट, एक बनता है वन फोर एडिशन प्रोडक्ट। जानते हो जब तुमको टेम्परेचर मेंशन कर दे माइनस एट्टी डिग्री सेल्सियस, मतलब वेरी वेरी लो टेम्परेचर, तब होता है वन टू एडिशन। और नहीं तो अगर टेम्परेचर मेंशन नहीं किया हुआ है तो रूम टेम्परेचर मान लेते हैं, यहां तो हीट किया हुआ है तो हीट करते हैं तो 40 डिग्री सेल्सियस पे जो बनता है वन फोर एडिशन प्रोडक्ट। कैसा होता है बताता हूं। ये सबसे पहले क्या करते हैं, H प्लस है, बी आर माइनस है, ये कोई भी एल्कीन का एक पाई बॉन्ड, दोनों में से किसी का भी, ये पहले पिक करता है H प्लस को, और जैसे ही H प्लस को पिक करता है यहां पर ऐड कर दो, मान लो यहां पर हमने H प्लस को ऐड कर दिया, क्या बन गया सी एच थ्री, और फिर यहां पर सी एच प्लस और ये हो जाएगा C H double bond C H two. Heat जब दिया हुआ है इसको कहते हैं thermodynamic control reaction, thermodynamic control reaction होता है, और लो टेम्परेचर पे काइनेटिक कंट्रोल रिएक्शन होता है, तो वहां पे वन टू होता है। अगर यहां पर टेम्परेचर रहता माइनस एट्टी डिग्री सेल्सियस या लिखा हुआ रहता लिखा हुआ रहता क्वेश्चन में वेरी वेरी लो टेम्परेचर, तो डायरेक्ट हम यहीं पे बी आर को ऐड कर देते और क्वेश्चन का आंसर हो जाता वन टू थ्री, यानी कि आंसर हो जाता फिर थ्री ब्रोमो वन ब्यूटीन, तब तो आंसर हो जाता। ब्रोमीन को हम यहीं ऐड कर देते, मतलब यहाँ ऐड कर देते एच को, यहाँ ऐड कर देते बी आर को, ये हो जाता kinetic control reaction very very low temperature पे माइनस एट्टी डिग्री सेल्सियस पे हो जाता one two three, three bromo one butene. लेकिन अगर आपको टेम्परेचर नहीं दिया हुआ है, रूम टेम्परेचर या हीट लिखा हुआ है, मतलब 40 डिग्री सेल्सियस यहां पे लिया जाता है। यहां पर क्या होता है, ये कार्बोकैटायन के साथ इस एल्कीन का रेजोनेंस हो जाता है, इस पाई बॉन्ड का रेजोनेंस जैसे ही होता है स्टूडेंट, यहां पर C S three C H and double bond C H के साथ ये बना देता है सी एच टू प्लस। यहां पर एक्चुअल में देखा जाता है एल्कीन का स्टेबिलिटी, इस एल्कीन से ज्यादा स्टेबल ये एल्कीन है, और इसके बाद इसके ऊपर बी आर माइनस अटैक करता है और बी आर माइनस यहां अटैक करता है, तो जो प्रोडक्ट इसके केस में बनता है हाई टेम्परेचर पे वो बनता है C H three C H double bond C H और सी एच टू के साथ यहां पर आ जाएगा ब्रोमीन। नाम देख लो इसका क्या होगा, वन टू थ्री फोर। ऐसा कोई ऑप्शन है क्या? यानी कि 76 का आंसर तुम कह सकते हो वन ब्रोमो ब्यूट टू इन। बात समझ आया क्या? अगर क्वेश्चन में हीट लिखा हुआ है इस तरीके से पहले H plus को ऐड करोगे, 2 डिग्री कार्बोकैटायन बनाओगे, रेजोनेंस करके मोर स्टेबल एल्कीन बना करके और उस कार्बोकैटायन के ऊपर बी आर माइनस को अटैक कराओगे। देखो H plus कहां ऐड हुआ, यहां इस कार्बन पे। अब बी आर कहां ऐड हुआ, वहां, क्योंकि यहां पर H plus add हुआ तो सी एच थ्री हो गया, फिर कार्बोकैटायन यहां हुआ तो बी आर वहां गया, मतलब H गया 4 पे और ब्रोमीन गया 1 पे, इसको कहते हैं वन फोर एडिशन। तो वन फोर एडिशन जो होता है वो हाई टेम्परेचर पे होता है, 40 डिग्री सेल्सियस पे मेजर यही होता है, यही इसके केस में हो जाता है स्टूडेंट मेजर प्रोडक्ट होता है। लेकिन अगर यहां पर क्वेश्चन में मेंशन कर देगा तुमको low temperature minus eighty degree Celsius, तब तो यहीं पे आपको ब्रोमीन अटैक कर देता है और यहीं ब्रोमीन अटैक कर देता है, तब 1 2 3, तब हो जाएगा सिंपली 3 ब्रोमो 1 ब्यूटीन। बात समझ आया? इसका आंसर हो जाएगा यहां पर 1। इस तरीके से ध्यान रखना, यहां ब्रोमीन अटैक करके बनाओगे low temperature minus eighty degree Celsius, heat लिखा हुआ है क्वेश्चन में तो 1 3 एडिशन होगा। एल्कीन यहां पर देखेंगे मोर स्टेबल कौन होता है, रेजोनेंस करने के बाद इसको मोर स्टेबल बना करके और फिर अटैक कराते हैं। इस तरीके से यहाँ पे प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करते हैं। बातें क्लियर करके रखना, ठीक है। अच्छा अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे आपको पूछे गए हैं। नेक्स्ट देखते हैं 76 के बाद आपको 77 नंबर क्वेश्चन, इसमें भी थोड़ा सा करेक्शन करना है, आंसर थोड़ा सा गलती है इसका, ठीक है ना, कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत हो जाता है। अब देखो इसमें क्या करना है, पहले तो Br2 के साथ आपको रिएक्शन करने के लिए दिया हुआ है एच न्यू के प्रेजेंस में, और आपको बताया है मैंने कि जहां कहीं भी अगर आपको लिखा हुआ है ना किसी का रिएक्शन Br2 या Cl2 के साथ in the presence of heat, चाहे सनलाइट, अल्ट्रावायलेट रे या एच न्यू, तो वहां पर मैकेनिज्म जो होता है वो होता है एफ आर एस।
फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होता है। और फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन जो होता है सबसे ज्यादा टर्सरी हाइड्रोजन का, उसके बाद सेकेंडरी हाइड्रोजन का, सबसे स्लोएस्ट होता है प्राइमरी हाइड्रोजन का। तो यहां पर देखो यही है टर्सरी हाइड्रोजन, उसी का होगा ना। तो जहां पे मिथाइल अटैच्ड है स्टूडेंट वहीं पे जाकर के ब्रोमिनेशन होगा, तो ब्रोमिनेशन होगा तो यहां पर फॉर्मेशन करेगा one bromo one methyl cyclohexane, और यही जो फॉर्मेशन किया वो एक्स का फॉर्मेशन किया। फर्दर हम लोगों को जो रिएक्शन करवाना है वो है एल्कोहलिक KOH। तो जानते हो क्या होता है, जब भी कभी आपको किसी भी एल्काइल हैलाइड का रिएक्शन, किसी भी एल्काइल हैलाइड का रिएक्शन अगर आपको दिया हुआ है एल्कोहलिक KOH या एल्कोहलिक NaOH, ध्यान रखना NaOH या KOH in the presence of, uh, alcohol, तो वहां पर मैकेनिज्म होता है E2, यानी कि एलिमिनेशन रिएक्शन होता है। तो E2 का मतलब हुआ जहां से लिविंग ग्रुप निकलता है उसके जस्ट बगल वाले कार्बन से साइमल्टेनियसली H plus निकलता है। तो अगर Br माइनस यहां से निकलता है तो बगल वाला कार्बन से मान लो H plus यहां से निकल रहा है, और यहां से भी निकाल सकते थे, यहां बगल में ये भी सेम कार्बन है, ठीक है ना। तो यहां से अगर H plus को निकाल देता हूं स्टूडेंट, इसका मतलब ये जो फॉर्मेशन यहां पर कर रहा है वो ये फॉर्मेशन कर देगा वन मिथाइल साइक्लोहेक्सीन, ये फॉर्मेशन कर देगा, ये हो गया यहां पर वाई मेजर प्रोडक्ट, ठीक है। बाद बाकी ऊपर मिथाइल से एच को निकालोगे तो ये C H two double one C हो जाएगा, वो माइनर हो जाएगा, वाई बन गया। अब फर्दर क्या है करना है, HBr के साथ रिएक्शन करवाना है। HBr in the presence of peroxide, R two O two दिया हुआ है पेरोक्साइड। आप जानते हो यहां पर जो होता है पेरोक्साइड के प्रेजेंस में फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन होता है, नहीं, और फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन होता है, लगता है यहां पर एंटी मार्कोनिकॉफ्स रूल। तो according to anti Markovnikov's rule negative part वहां जाएगा जहां एच की संख्या ज्यादा है। इसका मतलब है कि एंटी मार्कोनिकॉफ्स रूल के अकॉर्डिंग स्टूडेंट यहां पर जहां मिथाइल है वहां एच जाएगा और यहां पे ब्रोमीन हो जाएगा। एक्चुअल में ये होगा इसके केस में जेड। यहां पर गलती हो गया है क्या कि एक्स और वाई लिख दिया पोजीशन आइसोमर्स, गलत, एक्स एंड जेड होगा पोजीशन आइसोमर्स, ठीक है, क्योंकि एक्स में यहाँ पे वन पे है, वहां पे टू पे है, सॉरी इस तरीके से ऐसे है, वन टू पे है यहाँ, वन वन पे यहाँ पर है ब्रोमीन मिथाइल, यहाँ वन टू पे है ब्रोमीन और मिथाइल, ऐसे है। यहाँ पर कह रहा है X and Z are same, तो एक्स और जेड सेम नहीं हो सकता है, यहाँ ब्रोमीन मिथाइल एक ही कार्बन पे हो सकता है, टर्सरी के ऊपर होगा ब्रोमिनेशन, और यहाँ पर एंटी मार्कोनिकॉफ्स रूल लगता है तो वन और टू पे होगा ब्रोमीन और मिथाइल, सेम नहीं है। X and Y are positional isomers, ये गलत है, एक्स और वाई का रिलेशन आइसोमर्स का है ही नहीं, आइसोमर्स है ही नहीं यहां पर, ठीक है, एक्स और एक्स और वाई आइसोमर्स नहीं है। तो आंसर एक्चुअल में जो क्वेश्चन दिया हुआ है उसके मुताबिक यहाँ पे थर्ड चला जाएगा, एक्स और वाई आर नॉट आइसोमर्स, ये आइसोमर्स नहीं है। उसके बाद एक्स और वाई आइडेंटिकल है, ऐसा भी नहीं है, ऑप्शन यहाँ पर थर्ड है करेक्ट है। आंसर दिया हुआ हम लोगों के टेस्ट का जो पेपर है उसमें क्वेश्चन में दिया हुआ आंसर जो सॉल्यूशन है वो सॉल्यूशन तो सही दिया हुआ है, आंसर लिखा हुआ सेकेंड है जो कि गलत है। एक्स एंड जेड अगर कर देता ना तो एक्स एंड जेड होगा पोजिशनल आइसोमर्स, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इसको। तो यहां गिवन क्वेश्चन के मुताबिक आंसर जो हो जाएगा X and Y are not isomer, बस ऐसा हो जाता है। उसके बाद देखो 77 के बाद 77 के बाद हम लोगों को दिया हुआ है अब 82 कि two butanol on heating with heating with sulphuric acid gives one butene minor and two butane major. देख लेते हैं क्या होता है। जैसे आपको कह रहा है क्या, टू ब्यूटेनॉल, तो टू ब्यूटेनॉल कहने का मेरा मतलब ये है, इसको हम लोग कहते हैं स्टूडेंट टू ब्यूटेनॉल, और इसको हम लोगों को जो हीट करने हैं कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, आप जानते हो यहाँ पे रिएक्शन का पाथवे ई वन होता है, नहीं? अब कार्बोकैटायन यहाँ बनेगा, फिर बगल में से H निकलेगा, डायरेक्ट में निकाल देता हूँ, यहाँ से एक OH माइनस निकला, यहाँ से H plus निकला, यहाँ पर H plus निकला, मतलब सेटजेफ्स रूल के मुताबिक मोर सब्सटीट्यूटेड एल्कीन जो होगा इसके केस में ना वही मेजर होता है, इसलिए यहाँ पर कहोगे double bond C H and C H two होते हैं। ये फॉर्मेशन कर दिया इसके केस में टू ब्यूटेन, और एक अगर यहाँ से बगल में से निकलता है H plus, ये C H two double bond C H and C H two के साथ सी एच थ्री रह जाएँगे। इसको हम लोग कहते हैं स्टूडेंट वन ब्यूटेन। और इसमें तुम सेटजेफ्स रूल के मुताबिक जानते हो जहाँ कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के साथ डायरेक्टली अटैच्ड कार्बन का संख्या ज्यादा है वही प्रोडक्ट इसमें ज्यादा है, जहाँ सब्सटीट्यूएंट ज्यादा है वो माइनर, और ये हो गया इसके केस में माइन, सॉरी जहाँ सब्सटीट्यूएंट ज्यादा है वो मेजर, जहाँ कम है वो माइनर। अब इसमें कह रहा है कि two butanol on heating with H two S O four gives one butene minor and two butene major, बिल्कुल करेक्ट। और dehydration of two butanol follows Saytzeff's rule, ये भी यहाँ पे करेक्ट कह रहा है कि सेटजेफ्स रूल के मुताबिक यहाँ पर मेजर होता है, अ, टू ब्यूटेन और माइनर होता है वन ब्यूटेन, तो बात सही है। तो 82 का आंसर यहाँ पे हो जाना चाहिए थर्ड। बात खत्म है, कितना आसान है, बना सकते हो तुम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं 82 के बाद 86, identify the product A and C is. A और सी के बारे में कह रहा है। आपको पता है क्या, सबसे पहले ये जो है ना ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन है जो लिखा हुआ है, ये ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन में होता है इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन, और लगता है कौन सा रूल, मार्कोनिकॉफ्स रूल। तो अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकॉफ्स रूल इस वाटर को ब्रेक कर लो H plus और OH माइनस में, तो जहाँ पे कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड दिया हुआ है वहीं पे अगर मार्कोनिकॉफ्स रूल तुम लगाते हो स्टूडेंट, तो according to Markovnikov's rule negative part वहाँ जाएगा जहाँ H का संख्या कम है, यहाँ तो निगेटिव पार्ट यहाँ जाएगा क्योंकि H यहाँ है ही नहीं और यहाँ एक H है, इसलिए तुमको एल्कोहल ये बन जाएगा। यही हो गया हम लोगों का A। अब इसके बाद क्या कहता है, दूसरा है यहाँ पर हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन, और हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन जो करते हैं वहाँ पर तुमको पता होना चाहिए इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन तो होता ही है, लेकिन फाइनल प्रोडक्ट जो एल्कोहल बनता है अकॉर्डिंग टू एंटी मार्कोनिकॉफ्स रूल। तो सबसे पहले जो बी बनाएँगे, सबसे पहले आपको बी बताता हूँ क्या बनेगा। बी बनेगा कुछ इस प्रकार से, जिसमें कि यहाँ पर OH को रख देते हैं, ठीक है, ये OH को हम लोग यहाँ पर रख देते हैं, ये एंटी मार्कोनिकॉफ्स रूल के मुताबिक हम लोगों को क्वेश्चन बनेगा। उसके बाद तुम देखोगे फर्दर यहाँ पर H plus के प्रेजेंस में हीट करने के लिए दिया हुआ है, मतलब इसका डिहाइड्रेशन करने के लिए दिया हुआ है। तो डिहाइड्रेशन करोगे तो पहले यहाँ से OH माइनस निकलेगा और OH माइनस निकलेगा तो बनेगा कार्बोकटायन इंटरमीडिएट। बात समझ में आ रहा है कुछ? यहाँ पे बन जाएगा कार्बोकटायन, और कार्बोकटायन बनने के बाद फिर से हम लोगों को करना पड़ेगा हाइड्राइड शिफ्ट। ये जो H है ना, इस H को यहाँ लाओगे, H को यहाँ तुम लाओगे तो बन जाएगा टर्सरी कार्बोकटायन। बिल्कुल फॉलो करो रूल को। तो इस तरीके से हम लोगों को टर्सरी कार्बोकटायन का फॉर्मेशन करना चाहिए और इस कार्बोकटायन के रिस्पेक्ट में बगल वाले कार्बन से H plus को निकालना चाहिए। तो बगल वाले कार्बन से H plus को जब निकालते हैं स्टूडेंट तो कुछ इस प्रकार से हम लोगों को मिलेगा प्रोडक्ट, और इसमें इस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं ये एल्कीन बन जाएगा। यही तो हो गया इसके केस में C और B क्या हुआ था, ये बन गया था पहले हम लोगों को B। तो फिर हम लोग डिहाइड्रेशन करते हैं, लिखा हुआ है देख रहे हो, H plus मतलब एसिडिक मीडियम, सल्फ्यूरिक एसिड या फॉस्फोरिक एसिड के प्रेजेंस में हीट करना है तभी तो ये H plus आएगा, वाटर बना के ले जाएगा, कार्बोकटायन बनेगा, फिर हाइड्राइड शिफ्ट करके टर्सरी कार्बोकटायन बनेगा, उसके रिस्पेक्ट में H plus दो इलेक्ट्रॉन देकर के निकाल देगा, एल्कीन बन जाएगा। देखो तो ऐसा कोई ऑप्शन मैच कर रहा है क्या? ये तो यहाँ पर हुआ नहीं, सी तो ये बनेगा नहीं, सेटजेफ्स रूल के मुताबिक बनना चाहिए। तो सेटजेफ्स रूल के मुताबिक तुम लोगों को एल्कीन ये भी नहीं बना रहा है, ये भी नहीं बना रहा है, सेटजेफ्स रूल के मुताबिक यही बना रहा है, चौथा ऑप्शन हो जाएगा। ये देख सकते हो मैच कर रहा है यहाँ पर C H three C H two C के साथ C H three C H three O H और फिर C H three C H double one C C H three C H three. Okay, इस तरह से क्वेश्चन को बना दो, कोई दिक्कत नहीं होता है। उसके बाद देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं 86 के बाद। For the given reactions identify the name of the reaction X Y Z and respectively are. ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, इसका नाम सिर्फ बताना है। ये जिंक एच सी एल, इसमें क्या किया है, ब्रोमीन को हटा करके एच को ऐड कर दिया, ये क्या है, रिडक्शन है ये, और क्या, ये रिडक्शन है। Sodium in the presence of dry ether, तुम लोग जानते हो ये one two three four five carbon, इसमें one two three four five six seven eight nine ten कर दिया, डबल हो गया कार्बन, कपलिंग है, मतलब ये ऊर्जा रिएक्शन है। और जहां कहीं एल्काइल हैलाइड का reaction, sodium metal copper iod, cuprous iodide, ये सब दिया हुआ रहता है, फर्दर एल्काइल हैलाइड के साथ रिएक्शन करते हैं, इसको हम लोग कहते हैं कोरी हाउस सिंथेसिस कहते हैं, ठीक है। तो कोरी हाउस सिंथेसिस है। तो देख लो यहां पर कौन सा मैच कर रहा है, चौथा ऑप्शन मैच कर रहा है, क्योंकि पहला ही यहां पर देख लो रिडक्शन है। Zinc H C L, zinc acetic acid या जिंक एच प्लस लिखा रहता है, वो रिडक्शन होता है स्टूडेंट, और ये ऊर्जा रिएक्शन हो गया, और फिर कोरी हाउस सिंथेसिस होता है क्यूप्रस आयोडाइड के प्रेजेंस में, ठीक है। तो 87 का आंसर यहां पर तुमको 4 मिल जाएगा। हो गया, बहुत आसान हो गया क्वेश्चन। उसके बाद देखो 87 के बाद आते हैं 90, ये तो बहुत आसान है। Among given how many species groups are meta directing group. तो मेटा डायरेक्टिंग कौन होता है, जो माइनस एम और माइनस आई शो करता है। तो जो भी स्ट्रॉन्ग माइनस एम और माइनस आई शो करेगा सब मेटा डायरेक्टिंग होगा ई एस आर में, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में। ये मिथाइल है, ये तो होगा नहीं क्योंकि ये ऑर्थोपारा डायरेक्टिंग है। ये C O R, C O R कहने का मतलब C double bond O R, जहां कहीं भी हेटेरोएटॉमिक मल्टीपल बॉन्ड होता है तो वो एक्सेप्टर मेटा डायरेक्टिंग होता है। यहां एन एच के ऊपर लोन पेयर है, ये प्लस एम शो करता है, प्लस एम शो करने वाला होता है ऑर्थो पारा डायरेक्टिंग, तो ये तो होगा नहीं। ओ सी एस थ्री के पास लोन पेयर है, तो ये भी होगा ऑर्थो पारा डायरेक्टिंग, होगा नहीं।
SO3, SO3 में हेटेरोएटॉमिक मल्टीपल बॉन्ड होता है, ये माइनस एम शो करता है, तो ये मेटा डायरेक्टिंग होगा। NO2 Meta directing होता है क्योंकि N डबल बॉन्ड O होता है। उसके बाद NHR यहाँ पे लोन पे रहती है तो होगा नहीं। CN बिल्कुल होता है, एल्डिहाइड बिल्कुल होता है। कितना हो गया? One two three four and five. Ninety का आंसर यहाँ पर तुमको हो जाएगा सेकेंड। मेटा डायरेक्टिंग मतलब क्या? इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। तो यहाँ पर सी ओ आर वन, ये two three four and five, बाद में यहाँ लोन पेयर है, यहाँ पर प्लस आई शो करता है हाइपर कंजुगेशन, ये ऑर्थोपारा डायरेक्टिंग, यहाँ भी लोन पेयर है ऑर्थोपारा डायरेक्टिंग, यहाँ भी लोन पेयर है ऑर्थोपारा डायरेक्टिंग। तो ध्यान रखना जो भी प्लस आई और प्लस एम शो करने वाला होगा या hyper conjugation plus S C show करने वाला होगा वो तो सब ऑर्थोपारा डायरेक्टिंग होगा। जो माइनस एम और माइनस आई शो करने वाला होगा तो वो हो जाएगा मेटा डायरेक्टिंग। बात खत्म। यहां पर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें पूछ रहा है the decreasing rate of EAR. तो जब भी तुमको कभी पूछे जाते हैं स्टूडेंट के rate of electrophilic addition reaction, तो rate of electrophilic addition reaction कहोगे directly proportional plus I plus M और inversely proportional minus I minus M. चाहे तुमको इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन पूछे चाहे इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन पूछे, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आपको प्लस आई प्लस एम कहना है। मतलब सोचो ना, डायरेक्ट इलेक्ट्रोफाइल वहां जल्दी मूव करेगा जहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है। ये पारा पे NO2 लगा हुआ है तो पारा पे NO2 का कौन सा इफेक्ट? माइनस एम। यहां पे पारा पे ओ एम ई लगा हुआ है तो पारा पे ओ एम ई का कौन सा इफेक्ट? Plus M. मेटा पे कौन सा इफेक्ट? माइनस आई। तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव यहां पे कौन सा हो गया? बी। सबसे ज्यादा रिएक्टिव हुआ बी। बी के बाद कौन होगा? सी। सी के बाद कौन होगा? डी। क्योंकि माइनस आई थोड़ा वीकर एक्सेप्टर होता है ना, अब माइनस एम बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्गर एक्सेप्टर होता है, तो वहां इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सबसे कम हो जाएगा, rate of electrophilic addition reaction सबसे कम होगा। तो बी सी डी ए 93 का आंसर यहां पर थर्ड हो जाने का, ठीक है, यही तो हो जाएगा, बात खत्म हो गया। माइनस एम लगा दो, प्लस एम लगा दो, माइनस आई लगा दो, directly proportional plus I plus M, inversely proportional minus I minus M, बात खत्म हो गया। 93 के बाद आते हैं इस क्वेश्चन पे, ये भी बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। देखो क्या कह रहे हैं, सीक्वेंस में चलना पड़ेगा। सबसे पहले बेंजीन का जो रिएक्शन हम लोगों को दिया है स्टूडेंट, वो दिया है इथाइल, ये ईटी का मतलब इथाइल है, और सी डबल बॉन्ड ओ के साथ सीएल मतलब प्रोपेनॉइल क्लोराइड। अब propanoyl chloride in the presence of AlCl3, तो ये क्या करेगा, AlCl3 यहां से निकाल देगा Cl माइनस को, AlCl4 बाहर हो जाएगा, तो इलेक्ट्रोफाइल के रूप में यहां पे जो बनता है वो CH3, CH2 और C डबल बॉन्ड O के प्लस चार्ज, ये इलेक्ट्रोफाइल हो गया ना। अब यही बेंजीन के ऊपर अटैक करेगा, तो बेंजीन के ऊपर अटैक करेगा तो C double bond O and CH2 and CH3 ऐसा बन जाएगा। और ये बन गया हम लोगों को सबसे पहले एक्स, और इसके बाद तुमको जो कराना है वो क्लीमेंसन रिडक्शन है। तो क्लीमेंसन रिडक्शन हो गया इसके केस में, यानी zinc amalgam, zinc amalgam in the presence of concentrated HCl। इसमें क्या करना होता है, जो C डबल बॉन्ड O होता है उस C डबल बॉन्ड O को सिर्फ हम लोग CH2 में कन्वर्ट करते हैं, तो ये CH2 में कन्वर्ट करके हमने बना दिया इसके केस में स्टूडेंट प्रोपेन, ठीक है।
तो मतलब प्रोपेन नहीं, इसको नॉर्मल प्रोपाइल बेंजीन कहेंगे। ये एक्स के बाद हम लोगों को वाई बन गया। इसके बाद आपको पता है, इसके बाद जो हमको कहा है कि स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के तो के एमएनओ जो भी दिया हुआ है एसिडिक या बेसिक मीडियम, इसको हीट करने के लिए कहा। जैसे ही तुमको कहीं पे लिखा हुआ है के एम चाहे K two C R two O seven, इस प्रकार के स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और कोई एल्काइल बेंजीन है, अगर उसके पास एटलीस्ट वन अल्फा एच है, कोई भी ऐसा एल्काइल है बेंजीन के साथ अटैच जिसमें कि at least one alpha H है, तो वो बना देगा यहाँ पर क्या, बेंजोइक एसिड। क्या बना देगा स्टूडेंट? वो बेंजोइक एसिड का फॉर्मेशन कर देगा। और बेंजोइक एसिड का जब फॉर्मेशन करेगा, अब इस बेंजोइक एसिड को तुम लोग क्या करते हो, सोडा लाइम के साथ हीट करते हो, NaOH plus CaO, इसको हम लोग कहते हैं सोडा लाइम। ध्यान रखना पहले KMnO4 strong oxidising agent होता है। अगर एल्काइल बेंजीन में एटलीस्ट वन अल्फा एच है, उसको ऑक्सीडाइज करके बेंजोइक एसिड बनाता है। सोडा लाइम के साथ जब तुम रिएक्शन कराते हो, यहां पर डीकार्बोक्सिलेशन हो जाता है, बाहर हो जाता है इसके केस में Na2CO3 और बन जाएगा बेंजीन। यानी कि 98 का आंसर यहां पर तुमको जो मिलेगा वो सेकेंड मिल जाएगा। डीकार्बोक्सिलेशन करके Na2CO3 निकाल दो, बेंजीन का फॉर्मेशन हो जाएगा इसमें, ठीक है। उसके बाद देखो 98 नंबर क्वेश्चन के बाद 99, 99 में बहुत आसान है। के एम एन ओ फोर दिया हुआ है एसिडिक मीडियम में, तो एसिडिक मीडियम में क्या होता है, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के अबाउट अगर एक एच होता है तो ये कंप्लीट क्लीवेज होता है। ध्यान रखना, जब भी कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के अबाउट स्टूडेंट यहां पर एटलीस्ट वन एच है तो कंप्लीट क्लीवेज होकर के अगर एक एच है तो कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है। तो यहां पर क्या हो जाएगा कि ये जो एच है और ये एच है उसके अबाउट कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट होगा कार्बन, और बीच में कितने कार्बन है, एक दो तीन चार। तो क्या करो, यहां पर ये कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट कर दो, किसको, ये कार्बोक्सिलिक एसिड बना दिया। उसके बाद यहां पे लिख दो क्या, C H two, C H two और फिर यहां पे सी एच टू और फिर यहां पर एक और सी एच टू, और लास्ट में यहां पर फिर से क्या दिखा दो, सी ओ एच। तो ये कार्बन को कन्वर्ट करोगे सी ओ एच में, इसको भी कन्वर्ट करोगे सी ओ एच में, वन टू थ्री फोर हो जाएगा सी एच टू, हो तो गया। ऐसा यहां पर होगा, ऐसा ऑप्शन एक ही तो मैच कर रहा है, तो one two three four five six देख लो, one two three four five six. अगर कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के अबाउट एक एच है तो बनता है कार्बोक्सिलिक एसिड, दो एच है सी ओ टू प्लस वाटर, एक भी एच नहीं है तब कीटोन बनता है केएमएनओ4 इन एसिडिक मीडियम। लेकिन ये दिया हुआ है केएमएनओ4 वाटर 273 केल्विन, अगर आपको दिया हुआ है कोल्ड डाइल्यूट अल्कलाइन केएमएनओ4 तो यहां पर जीरो डिग्री सेल्सियस पे सिन हाइड्रोक्सिलेशन होता है। तो सिन हाइड्रोक्सिलेशन होता है तो ये पाई बॉन्ड हटेगा और एक एक OH सेम साइड से ऐड हो जाएगा। यहां और यहां सिर्फ हाइड्रोक्सिलेशन होता है, OH का एडिशन होता है। इसमें आंसर यहां पे हो जाएगा 99 का थर्ड हो जाएगा। तो ध्यान रखना, जब एसिडिक मीडियम में हॉट केएमएनओ4 के साथ हीट करते हो तो डी कार यहां पर होता है इसका कंप्लीट क्लीवेज, और जो एक एच है तो कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है। और अगर यहां पर केएमएनओ4 दिया हुआ है जीरो डिग्री सेल्सियस पे तो सिन हाइड्रोक्सिलेशन हो जाता है, ठीक है। इस तरीके से आंसर आपका थर्ड आ जाएगा 99 का।
नेक्स्ट अगर हम लोग देखें 100 नंबर क्वेश्चन, यहाँ पे कह रहा है the number of following substituent can cause electrophilic substitution reaction faster than benzene. Benzene से ज्यादा रिएक्टिव कौन होगा यहाँ पर? तो बेंजीन से ज्यादा रिएक्टिव कौन होगा? जब यहाँ पे लगा होगा इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप, ठीक है, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप यहाँ पे लगा होगा तो वो ज्यादा रिएक्टिव हो जाएगा बेंजीन से। और नहीं तो अगर यहाँ पर लगा देते हैं इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा देंगे तो वो कम रिएक्टिव हो जाएगा बेंजीन से। देख लो कौन कौन सा इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है, तो ये इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है, ये भी इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है, तो एक ये हो गया आंसर, एक ये हो गया। उसके बाद ये एक्सेप्टर है तो ये नहीं होगा, ये घटा देगा, ये भी माइनस आई शो करता है, एक्सेप्टर है, घटा देगा रेट ऑफ रिएक्शन को। यहां पर डोनर है तो ये भी बढ़ा देगा रेट ऑफ रिएक्शन को, यहां पर भी डोनर है तो बढ़ा देगा। जहां फर्स्ट एटम पे लोन पेयर होता है या नेगेटिव चार्ज होता है वो सब डोनर होता है, ठीक है, तो वो बढ़ा देगा। यहां पर ये घटा देगा, एक्सेप्टर है, ये घटा देगा, एक्सेप्टर है, ये घटा देगा, एक्सेप्टर है, ये बढ़ा देगा क्योंकि ये methyl plus I hyper conjugation show करता है, ये भी इथाइल है, hyper conjugation plus I show करता है। देख लो 1 2 3 4 5 एंड 6, यानी कि 100 का आंसर यहां पे आ जाएगा आपको थर्ड। तो देख लेना जब भी बेंजीन के साथ लगा हुआ इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप होगा तो बेंजीन से ज्यादा रिएक्टिव होगा इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन में, और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा होगा तो बेंजीन से कम रिएक्टिव हो जाएगा। इस तरीके से इसका आंसर 100 का थर्ड हो जाएगा, ठीक है। ये कंप्लीट हम लोगों ने सॉल्यूशन देखा है, उम्मीद करता हूं आपको बहुत अच्छे से इसको समझ में आया होगा। अब अगले टेस्ट का तब तक हम लोग इंतजार करते हैं और अच्छे से आप लोग पढ़ाई करते रहेंगे। Okay, thank you.